हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, CISF ने 2022 की पहली खुशखबरी दे दी है। जी हाँ दोस्तों, कांस्टेबल फायरमैन की जो भर्ती है फाइनली आ चुकी है, नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है दोस्तों। और वैकेंसी की बात करें तो बम्पर यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं, पूरे ग्यारह सौ उनचास पदों पर ये वैकेंसी निकल कर आई है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, हमने CISF head constable ministerial, ASI LDC और CISF के पैटर्न पर आधारित समान एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज लॉन्च की है, जो कि आपको हमारी ऐप पर HOME TUITION पर मिलेगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मात्र एक सौ उनचास रुपए में दोस्तों आपको 25 मॉक टेस्ट पीडीएफ फॉर्मेट में आपको यहाँ पे मिलेंगे दोस्तों। ठीक है, आप परचेज करेंगे आपको 10 मॉक टेस्ट एक साथ मिलेंगे, फिर उसके बाद 5 मॉक टेस्ट फिर मिलेंगे, फिर 5 मॉक टेस्ट फिर मिलेंगे। इस प्रकार से करते हुए कुल मिलाकर 25 मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे दोस्तों। आप उनसे अपनी ओएमआर सीट पर एग्जाम हॉल की तरह ही पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हैं, अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। तो अगर आप भी मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहते हैं और हमारी ये सीरीज बेहतरीन से बेहतरीन सीरीज, लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित सीरीज जो है हमने लॉन्च की है दोस्तों, तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो अभी ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहां पर टेस्ट सीरीज के सेक्शन में आपको CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज मिल जाएगी दोस्तों। पीडीएफ फॉर्मेट में है दोस्तों। जब आप परचेज करेंगे तो आपको पीडीएफ मिलेंगी, उन पीडीएफ के माध्यम से आप ओएमआर सीट पर अपना मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे, आंसर की मैच करेंगे दोस्तों। ठीक है, सॉल्यूशन नहीं दिया दोस्तों क्योंकि 25 मॉक टेस्ट हैं, सॉल्यूशन देना पॉसिबल नहीं है दोस्तों। ठीक है, और एग्जाम में जो फीलिंग आपको आएगी वही सेम समान लेवल, उससे भी बेहतरीन लेवल आपको यहाँ पे दिया गया है। मतलब आप ये मान के चल सकते हैं, अगर आपने यहाँ पर 85 90 का स्कोर कर लिया तो वहां पर भी आप इतना ही अचीव करके आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो अभी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और मॉक टेस्ट सीरीज ले सकते हैं दोस्तों। आइए अब जानते हैं दोस्तों CISF head constable fireman vacancy के बारे में। तो दोस्तों यहां पे कुल मिलाकर जो टोटल पद है ये ग्यारह सौ उनचास है। और दोस्तों ये जो वैकेंसी है ओनली मेल कैंडिडेट के लिए है। ठीक है, इसमें केवल मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ पुरुष अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल होंगे।
इसके जो फॉर्म है दोस्तों 29 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और आप इस फॉर्म को 4 मार्च तक जमा करवा सकते हैं। और दोस्तों आपके जो फॉर्म है ये ऑनलाइन सबमिट होंगे, ठीक है दोस्तों, ऑनलाइन आपको ये जमा करवाने हैं फॉर्म, ऑनलाइन आपको ये फॉर्म भरना है। इसके बाद बात करें दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो आपका बारहवीं पास होना जरूरी है विद साइंस, ठीक है दोस्तों, बारहवीं पास और वो भी साइंस स्ट्रीम से अगर आपने कर रखी है तो ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ आर्ट से या कॉमर्स से कर सक कर रखी है तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपने प्लस टू आर्ट से कर रखी और आपने आगे जाके साइंस स्ट्रीम ले ली है तो भी आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप बीए पास हैं, बीकॉम है, लेकिन प्लस टू में आपके पास साइंस थी तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि बारहवीं पास साइंस स्ट्रीम से आपके पास होना जरूरी है। एज लिमिट की बात करें तो आपकी जो उम्र है दोस्तों आने वाली 4 मार्च को, यानी जो फॉर्म की लास्ट डेट है उस तारीख को आपकी एज काउंट होगी और जनरल कैटेगरी 18 से 23 साल आपकी उम्र यहां पे होनी चाहिए। ओबीसी को 3 साल, एससी एसटी को जो 5 साल और अन्य जो कैटेगरीज है उनको जो छूट मिलती है वो यहां पर भी अप्लाई होती है दोस्तों, ठीक है। तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपकी 18 से 23 साल उम्र होनी चाहिए 4 मार्च 2022 को दोस्तों। अब बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की, क्योंकि ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है फॉर्म अप्लाई करने से पहले। तो अगर आप मेल, क्योंकि मेल कैंडिडेट है तो आपकी जो हाइट है जनरल कैंडिडेट, जनरल का मतलब जनरल ओबीसी यानी जो पहाड़ी एरिया से बिलोंग नहीं करते हैं, जो सामान्य कैंडिडेट है उनकी जो हाइट है 170 सेंटीमीटर, जबकि चेस्ट में 5 सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए और मिनिमम चेस्ट आपकी 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए। बात करें दोस्तों सिक्किम जो पहाड़ी क्षेत्र उत्तराखंड के जो दे रखा है नोटिस में, उनकी हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अगर आप मिजोरम नागालैंड से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट 162.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए और चेस्ट क्रम से 78 से 83 और 70 से 82 सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए, यानी मिनिमम 5 सेंटीमीटर का फुलाव आपकी चेस्ट में होना ही चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं जो इस नोटिफिकेशन की मेन बात है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, यहां पे एक और चीज आपको जानना जरूरी है। सैलरी की बात करें तो दोस्तों शुरुआत में 21,700 रुपए से ये मैक्सिमम आपकी उनहत्तर हजार सौ रुपए तक सैलरी आपकी जाती है दोस्तों। कहने का मतलब है कि इक्कीस हजार रुपए तो आपकी बेसिक पे है, इसमें ऑल अलाउंस अगर आप जोड़ देते तो महीने के शुरुआत में कम से कम बत्तीस हजार रुपए की सैलरी आपकी इन हैंड मिलने वाली है। अगर आपने मेहनत करके इस जॉब में सिलेक्शन ले लिया तो दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस कि भाई फायर की सर्विस है तो क्या इसमें कुछ अलग स्टैंडर्ड है। तो देखिए दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस में आपको तीन इवेंट से गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, पीएसटी और पीईटी, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा और फाइनली आपका डिटेल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल लिया जाएगा दोस्तों। अब बात करते हैं पीएसटी और पीईटी। तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट मैंने बता दिया है, हाइट चेस्ट मैंने बता दी है दोस्तों, जबकि फिजिकल एफिशिएंसी जो, एफिशिएंसी जो टेस्ट रहेगा उसमें आपको पांच किलोमीटर की रनिंग करनी है चौबीस मिनट में। और जो भी कैंडिडेट अठारह से तेईस साल के बीच में बिलोंग करता है जनरल कैटेगरी में, और तीन तीन साल की जो छूट दी जा रही है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी बच्चा जो इस स्टैंडर्ड को पार कर रहा है, जिसकी हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है, मेडिकल अगर वो फिट है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी बच्चा यहां पे फिजिकल में रहने वाला है। पांच किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में आपको करनी है, आराम से आप कर सकते हैं, सिर्फ दो महीने अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेंगे तो दोस्तों, ठीक है। तो फिजिकल उतना हार्ड नहीं है दोस्तों। इसके बाद नंबर दो, जो फिजिकल में क्वालिफाई होंगे उनका रिटन एग्जाम लिया जाएगा, जो कि सौ नंबर का रहेगा, सौ ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और दोस्तों उसमें जो पैटर्न रहेगा वो ये रहेगा, आपके चार सेक्शन रहेंगे, reasoning, GK, current affairs, science, math, और दोस्तों फोर्थ जो सेक्शन है वो ऑब्जेक्टिव रहेगा नहीं, ऑप्शनल रहेगा। इंग्लिश भी अटेम्प्ट कर सकते हैं या फिर आप हिंदी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। प्रत्येक सेक्शन पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का रहेगा, पच्चीस ही नंबर का रहेगा, यानी कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन होंगे और सौ ही नंबर का टेस्ट रहेगा दोस्तों। और यहां पे आपको दोस्तों दो घंटे का समय मिलेगा इस पेपर को सोल्व करने के लिए, नेगेटिव मार्किंग यहां पे नहीं है दोस्तों। और दोस्तों जो फाइनल मेरिट बनेगी, जो फाइनल मेरिट बनेगी दोस्तों, वो आपकी रिटन एग्जाम के आधार पर ही बनेगी, ये नोटिस में दिया गया है दोस्तों। कहने का मतलब यह है कि फिजिकल आपका क्वालिफाइंग नेचर का है, मेडिकल आपका क्वालिफाइंग नेचर का है, ठीक है दोस्तों। तो इस भर्ती में अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, फायर की वैकेंसी ग्यारह सौ उनचास पद बहुत ज्यादा होते हैं दोस्तों, और अगर आप यहां पे सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो मेन जो इवेंट है वो है रिटन एग्जाम। और रिटन एग्जाम में चार सेक्शन, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, हिंदी और इंग्लिश और जीके और करंट अफेयर दोस्तों, ठीक है। तो ये इस नोटिफिकेशन की जो CISF ने जारी किया है, इस नोटिस की ये खास बात है। मेन मेन चीज मैंने आपको बता दी है, selection process, exam pattern, education qualification, salary और किस प्रकार से यहां पे आपकी लास्ट डेट और शुरुआती डेट है, ये सारी चीजें, एज क्या रहेगा, सारी चीजें हमने यहां पे आपको बता दी हैं दोस्तों। How prepare written exam, और रिटन एग्जाम की तैयारी आपको कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं है। आपका अपना चैनल HOME TUITION बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट आपके लिए लेके आएगा दोस्तों, ठीक है।
सबसे पहले फिजिकल रहेगा, तो फिजिकल आप आराम से कर सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन उसी का होगा जो रिटन एग्जाम में बेहतरीन से बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा दोस्तों, क्योंकि मेन इवेंट यही है। ठीक है, तो आगे की जो बातें हैं वो हम अगली वीडियोज में करेंगे कि भी फॉर्म भरते समय अभी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। ठीक है, फॉर्म कैसे भरना है, क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, फोटो वगैरह में क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, वो हम अगली वीडियो में बताएंगे। रिटर्न टेस्ट की तैयारी कैसे करेंगे वो अगली वीडियो में बताएंगे दोस्तों। तो फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आप मॉक टेस्ट परचेज करना चाहते हैं तो मात्र एक सौ उनचास रुपए में आपको 25 मॉक टेस्ट हम यहाँ पे देने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, तो अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो अभी ऐप को डाउनलोड कीजिए और अपने मॉक टेस्ट ले लीजिए दोस्तों। अभी आपको 7-8 मॉक टेस्ट मिलेंगे, उसके बाद हर संडे आपको मॉक टेस्ट मिलता चला जाएगा दोस्तों। और मॉक टेस्ट की जो वैलिडिटी है पूरे एक साल की रहेगी दोस्तों, यानी एक साल के अंदर CISF पैटर्न पे जो भी एग्जाम होगा उन सभी के लिए ये मॉक टेस्ट रामबाण रहेंगे दोस्तों। तो वीडियो को LIKE करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं दोस्तों। धन्यवाद।